नमस्कार आप देख रहे हैं परमार्थावास खबर प्रियागरास से ग्यारह मई को प्रस्तावित जन्पद नियाला इलहबाद बार एसोसियेशन के चुनाव को निस्पक्ष बाश्रांती पूर तरीके से संपादित कराय जाने के दश्टिगत पुलिस द्वारा की गई तैयारियों के समन में बरिश्पुले सदिक्षक द्वारा दी गई वाई प्रस्ता और पूरू की घटनाओं का आकलंग करते हुए उसको विचार में रखते हुए हमने चाक चौबन सुरक्षा के इंतजामात किये हैं बड़ी संख्या में गेस्टर्ड आफिसर्स के नेतरित्तों में करीब 600 की फोर्स डिप्लॉइड है इसमें जिला पुलिस के अलावा बी एसी और पैरा मिलिटरी बलों को भी डिप्लॉइ किया गया है चेकिंग और फ्रिस्किंग की पुक्ता व्यवस्था रहेगी सीसी टीवी कैमरों की व्यवस्था की गई है छतों पर भी वर्दी धारी पुलिस परसनल की ड्यूटियां बाइनेकुलर और हैंड हेल्ट सेट और वीडियो कैमरा के साथ लगाई जा रही है ये लाईू की लोगों को भी सक्रिय किया गया है कि ये लोकल इंटेलिजेंस कलेक्ट करें किसी वेश में ये छतों वेश में कोई अन्यशरार्ती तत्वा अपवाः खेलाने का या बाधा डालने का या बिग्ध डालने का प्रयास ना करने पाए उसके लिए अच्छी खासी व्यवस्था की गई है सभी पुलिस फोर्स को ब्रीफ किया जा रहा है उनको एलर्ट किया जा रहा है सुशजित किया जा रहा है और पूरी तैयारी के साथ सुरक्षा के वाताबरण में भयमुक्त वाताबरण में निस्पक्षिता के रूप में इसको बहुत अच्छे से चुनाव संपन कराया जाना है उसके लिए पुलिस प्रशासन अपनी तैयारिया नगबपूरा कर लिया है हमें उमीद है कि आने वाले दिनों में जो भी चुनाव होंगे दो दिन, तीन दिन, चार दिन वो बहुत अच्छे तरीके से संपन कराये जाएंगे किसी को कोई परिशानी नहीं आएगी, ऐसे तत्यों को जो कि नकरात्मक हैं, शरार्ती हैं, अराजक हैं, आपराधिक किस्म के हैं, समाज विरोधी क्रिया कलापों में लिप्थ हैं, अफवाह या अपने कृत्यों के दौरा माहौल खराब करने के चेस्टा करने वाले हैं, उनको आगाह और सावधान करता हूं, कि इस तरह की हरकतों से परहेज करें, अने था, आपको बेनकाब करते हुए आपके खिलाफ कटोर से कटोर कारिवाई भारतिय दंडविधान और अन एक्स की सुसंगत धाराओं के पहत की जाएगी, नियमा नुसार आपको जेल भेजन उनाएग. दो